हेलो बच्चों, Vidya Question Bank की स्पेशल क्लासेस में आपका स्वागत है। इन वीडियो के अंदर हम कुछ ऐसे क्वेश्चन लेके आए हैं जिनकी एग्जाम में आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। उम्मीद है कि सभी बच्चे इन क्वेश्चंस को तैयार करेंगे और इनके आधार पर अगर आप इनको अच्छे से समझ लेते हैं और एग्जाम में अच्छे से लिख देते हैं तो आपको पूरे पूरे मार्क्स प्राप्त होने की पूरी पूरी हमारा उम्मीद है, ऐसा हमारा वादा है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, आनुवांशिकता को परिभाषित कीजिए, इसकी खोज कब और किसने की थी? आनुवांशिकता की खोज सबसे पहले ग्रेगर जॉन मेंडल, सभी बच्चे जानते हैं मेंडल के बारे में। मेंडल नाम के एक साइंटिस्ट थे, ग्रेगर जॉन मेंडल। इन्होंने सबसे पहले आनुवांशिकता के बारे में 1866 में बताया था। तो अब देखते हैं कि आनुवांशिकता की परिभाषा क्या होती है। बहुत ही महत्वपूर्ण आनुवांशिकता की परिभाषा है बच्चों। जैसा कि हम देखते हैं कि किसी भी जीव को जिंदा रहने के लिए उसकी संतति का होना आवश्यक होता है। जैसे पौधों के बीज से फिर नया पौधा उगता है, गाय से नया गाय का, नई गाय की संतति जो है वो पैदा होती रहती है। तो आनुवांशिकी विज्ञान की वो शाखा होती है जिसके अंदर हम एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के अंदर जो गुण होते हैं उनका स्थानांतरण होता है, इन सब का अध्ययन करते हैं। तो विज्ञान की उस शाखा को हम आनुवांशिकी कहते हैं। इसके अंदर कुछ फैक्टर होते हैं। मेंडल ने इन फैक्टर्स को, इन विशेषताओं को कारक का नाम दिया था। यानी कि कुछ कारक ऐसे होते हैं जो कि माता-पिता से बच्चों के अंदर ट्रांसफ़र होते हैं और उनसे फिर अगली पीढ़ी में, और इस तरीके से ये गुण जो होते हैं लगातार पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहते हैं। तो कुछ गुण तो ऐसे होते हैं जो कि माता-पिता से बच्चों के अंदर ट्रांसफ़र होते हैं, जिनको मेंडल ने कारक का नाम दिया था। जॉनसन ने इनको जीन का नाम दिया। इन शब्द को इसके लिए जो वर्ड इस्तेमाल किया था वो जॉनसन नाम के वैज्ञानिक ने सबसे पहले जीन्स का नाम दिया था। तो कारक या जीन्स क्या होते हैं? ये वो तत्व होते हैं, वो पदार्थ होता है जो कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के अंदर स्थानांतरित होता है, ट्रांसफ़र होता है और माता-पिता के गुणों को संतान के अंदर ले जाता है, जिससे कि जो संतान होती है उसके अंदर अधिकांश वही गुण परिलक्षित होते हैं जो कि माता-पिता के अंदर पाए जाते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि सभी गुण ट्रांसफ़र हो जाएं। जैसे कि पहलवान का बच्चा कभी पहलवान नहीं होता है, क्योंकि ये गुण जो होता है दैहिक कोशिकाओं के अंदर होता है, ये जीन्स के अंदर नहीं पाया जाता है।
लेकिन इंसान का बच्चा हमेशा इंसान ही होता है, क्योंकि उसके जीन के अंदर इंसानों के सारे के सारे गुण जो होते हैं वो संचित रहते हैं, वो संरक्षित रहते हैं और एक पीढ़ी के इंसान से दूसरी पीढ़ी के इंसान में चले जाते हैं, स्थानांतरित हो जाते हैं। जैसे गाय का बच्चा गाय के जैसा ही होता है, बकरी का बच्चा बकरी के जैसा ही होता है, भैंस का बच्चा भैंस के जैसा ही होता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि भैंस के अंदर से उसके बच्चे में, उसकी संतति में कुछ ऐसे जीन्स, ऐसे पदार्थ स्थानांतरित हो जाते हैं जो कि उस अगली पीढ़ी को भी माता-पिता के जैसा ही बना देते हैं। तो इन सभी अध्ययन को, इन सभी संरचनाओं के जो स्टडी होती है, अध्ययन होता है, उस सभी को हम आनुवांशिकता कहते हैं। विज्ञान की बहुत ही महत्वपूर्ण शाखा होती है बच्चों। और इसकी जो इकाई होती है, आनुवांशिकता की इकाई होती है, वो जीन्स होता है। यानी कि जीन्स का मतलब, जीन्स जो होता है डीएनए का एक ऐसा पार्ट होता है जो हमारा आनुवांशिक मटेरियल होता है, आनुवांशिक पदार्थ होता है, जो कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के अंदर स्थानांतरित होता है, वो डीएनए होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। तो डीएनए का एक ऐसा भाग होता है जीन्स जो किसी पर्टिकुलर यानी विशेष गुण के लिए उत्तरदायी होता है। जैसे कि आप जानते हैं कि ये डीएनए की संरचना इस तरीके से एक सर्पिलाकार होती है, सर्पिलाकार तंतु होते हैं, दो फिलामेंट आपस में इस तरीके से जुड़े हुए होते हैं। तो इसमें कोई एक विशेष पार्ट होता है, जैसे ये विशेष पार्ट किसी एक गुण के लिए उत्तरदायी होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम जीन्स बोलते हैं। तो इन जीन्स का और इन जीन्स के गुणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के अंदर स्थानांतरण ही आनुवांशिकी कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, एक संकर तथा द्विसंकर क्रॉस से आप क्या समझते हैं, उदाहरण देते हुए समझाइए। तो बच्चों, जब मेंडल ने अपने एक्सपेरिमेंट किए थे, आप सभी जानते हैं कि मेंडल ने जो अपने आनुवांशिकी के प्रयोग किए थे वो मीठी मटर, स्वीट पी यानी पाइसम सेटाइवम के ऊपर किए थे। तो उसने इसके अंदर दो क्रॉस इस्तेमाल किए थे। एक पहला था एक संकर क्रॉस यानी कि मोनोहाइब्रिड, और दूसरा था द्विसंकर यानी डाई हाइब्रिड। एक संकर क्रॉस मोनोहाइब्रिड और द्विसंकर क्रॉस डाई हाइब्रिड। जैसा कि नाम से पता चल रहा है, एक संकर क्रॉस का मतलब है जिसके अंदर एक गुण को लेकर आपस में माता और पिता के जो गैमेट्स होते हैं, युग्मक होते हैं, उनका क्रॉस कराया जाता है। द्विसंकर के अंदर जो माता पिता के या दो बीज के नर और मादा के <coughs> युग्मकों का दो गुणों को लेकर जिसमें क्रॉस कराया जाता है उसको बोलते हैं द्विसंकर क्रॉस। तो एक संकर क्रॉस में मेंडल के पौधे, मेंडल ने देखा कि मटर के पौधे यानी कि एक पौधा जो है टॉल टॉल लंबे वाला लिया, इसके अंदर मेंडल ने मटर के पौधे को लंबा लिया और दूसरे के अंदर स्मॉल टी स्मॉल टी यानी कि बौना पौधा लिया। तो बौने पौधे के लिए जो जीन उत्तरदायी था वो स्मॉल टी स्मॉल टी है और जो लंबे पौधे के लिए जीन उत्तरदायी है वो कैपिटल टी कैपिटल टी है। जब इन दोनों का क्रॉस कराया तो मेंडल ने पाया कि पहली पीढ़ी के अंदर एफ वन पीढ़ी के अंदर capital T small T capital T small T capital T और स्मॉल टी स्मॉल टी, इस तरीके से देखा मेंडल ने कि इस तरीके से ये जो एफ वन पीढ़ी मिलती है उसके अंदर जो जीन का कॉम्बिनेशन होता है वो ये होता है। यहाँ पर जो जीन बना था कैपिटल टी और स्मॉल टी बना था, जब इसका क्रॉस कराया कैपिटल टी और स्मॉल टी के अंदर तो इस तरीके से इनसे ये, ये वाली जनरेशन प्राप्त होती है। यहाँ पर ये जो होता है ये लंबे पौधे होते हैं क्योंकि इसके अंदर जो कैपिटल टी होता है वो प्रभावी जीन होता है और स्मॉल टी हो जा जो होता है वो अप्रभावी जीन होता है। यानी कि स्मॉल टी कैपिटल टी की उपस्थिति में अपने प्रभाव को प्रदर्शित नहीं कर पाता है, इसलिए स्मॉल टी को अप्रभावी जीन कहते हैं और कैपिटल टी को प्रभावी जीन कहते हैं। यहाँ पर भी जो पौधा हुआ वो लंबा हुआ और ये जो हुआ ये प्योर बौना हुआ। तो इसके अंदर हम देख सकते हैं तो एक संकर क्रॉस क्या हुआ, जब सिर्फ एक गुण को लंबे और बौनेपन को लेके आपस में मटर के पौधों का क्रॉस कराया जाता है तो उससे जो पीढ़ी प्राप्त होती है वो एफ वन पीढ़ी होती है और इस प्रकार के संकर को हम क्या कहते हैं, एक संकर क्रॉस कहते हैं। द्विसंकर क्रॉस के अंदर मेंडल ने क्या किया, एक साथ दो गुणों को लिया, capital Y capital Y capital R capital R small Y small Y small R small R, ये दो गुण यानी कि दो गुण इसके अंदर हैं, येलो और रेड, और स्मॉल वाई स्मॉल वाई हरा और झुर्रीदार। यहाँ पर क्या था, capital Y capital Y yellow और पीला, और जो पौधा लिया था वो काफ़ी क्या था, मजबूत हष्ट-पुष्ट पौधा था पीला, और यहाँ पर क्या था, हरा और झुर्रीदार।
और यहाँ पर पीला और हष्टपुष्ट पौधा जो लिया था जिसके अंदर कोई झुर्रियाँ नहीं थी। तो जब इन दो गुणों को लेके मेंडल ने आपस में क्रॉस कराया तो इस प्रकार के द्विसंकर क्रॉस को हम बोलते हैं द्विसंकर क्रॉस। तो यहाँ पर जो गैमेट प्राप्त हुए वाई और कैपिटल आर, स्मॉल वाई और स्मॉल आर, और इनसे जो गैमेट बनते हैं वो हमारी एफ वन पीढ़ी के अंदर गैमेट बनते हैं। क्या बनता है? Capital Y, small Y, capital R, small R, small Y, small Y, small R, small R, इस तरीके से चार प्रकार के गैमेट बन जाते हैं। इसको बोलते हैं द्विसंकर क्रॉस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन का क्या अर्थ है, जीन की प्रकृति संक्षेप में समझाइए। जैसे कि मैंने बताया, विज्ञान की वह शाखा होती है जिसमें एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के अंदर पैतृक गुणों का स्थानांतरण होता है, उस शाखा को हम बोलते हैं आनुवांशिकी। और आनुवांशिकी की जो इकाई होती है उसको हम जीन कहते हैं। जीन जो होता है डीएनए का एक पर्टिकुलर पार्ट होता है, एक निश्चित पार्ट होता है, जिसके अंदर की रासायनिक सूचनाएं संचित रहती हैं। रासायनिक सूचनाएं जो होती हैं वो उसके अंदर, हम्म, उसके अंदर उपस्थित होती हैं, जो कि माता-पिता से अपनी संतान के अंदर ये गुण ट्रांसफ़र हो जाते हैं, उसको हम जीन कहते हैं। जीन जो होता है डीएनए का एक पर्टिकुलर पार्ट होता है जो कि प्रोटीन और पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला से बना हुआ होता है। प्रोटीन या पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला बनाने के लिए उत्तरदायी होता है। जीन का दूसरा काम होता है, जीन किसी भी कार्य के शरीर के अंदर किस प्रकार की क्रियाविधि किस तरीके से चलनी है, जिस तरीके से मनुष्य के अंदर श्वसन चलता है, रेस्पिरेशन उत्सर्जन चलता है और ट्रांसपोर्टेशन चलता है, तमाम संरचना शरीर की जो भी बनी होती है वो किसके ऊपर निर्धारित करती है, वो जीन के ऊपर निर्धारित करती है। और जो भौतिक संरचना होती है किसी भी मनुष्य की भौतिक संरचना बनावट, वो भी किसके ऊपर निर्भर होती है, जीन, यानी कि उसके लिए जीन उत्तरदायी होते हैं। जैसे किसी मनुष्य की लंबाई कितनी होगी, उसकी आ, मोटाई कितनी होगी, उसके बालों का रंग कैसा होगा, उसकी त्वचा का रंग कैसा होगा, उसके अंदर शरीर के अंदर किस प्रकार की कोई बीमारियां मिलेंगी, तो ये सब चीज़ों का जो निर्धारण होता है वो हमें हमारे माता-पिता से प्राप्त जीन के ऊपर निर्भर करता है। तो जीन की कुछ प्रकृति के बारे में यहाँ से हम एक्सप्लेन कर सकते हैं।
और जीन जो शब्द दिया था बच्चों, सबसे पहले जोहनसन नाम के वैज्ञानिक साइंटिस्ट ने दिया था। इन्होंने सबसे पहले जीन का शब्द का इस्तेमाल किया था। इससे पहले मेंडल ने जीन शब्द के लिए कारक शब्द दिया था, उसको मेंडल ने कारक कहा था। मनुष्य में वर्णांधता की वंशागति को समझाइए। यदि वर्णांध पुरुष सामान्य स्त्री से विवाह करता है तो उनसे उत्पन्न संतानों में वर्णांधता की वंशागति स्पष्ट कीजिए। वर्णांधता क्या होता है? वर्णांधता एक ऐसी बीमारी होती है जिसके अंदर मनुष्य जो होता है रंगों में पहचान नहीं कर पाता है। यानी कि कोई भी मनुष्य जो होता है ये पहचान नहीं कर पाएगा कि लाल रंग कौन सा है, नीला, पीला, काला, उन रंगों के अंदर विभेद नहीं कर पाता है, उसको हम वर्णांधता कहते हैं। और ये जो होती है जो मनुष्य के एक्स क्रोमोजोम की अप्रभावी जीन होता है। यदि वर्णांध पुरुष यानी कि एक्स, सी और वाई, इसके अंदर जो मनुष्य के अंदर एक्स क्रोमोजोम होता है उसमें उसका जीन, इसमें वर्णांधता का जीन पाया जाता है जो कि एक अप्रभावी ऑटोसोमल जीन होता है। यदि ये मनुष्य कोई वर्णांध पुरुष सामान्य स्त्री से विवाह करता है, एक्स एक्स, ये स्त्री का होता है क्रोमोसोम और ये पुरुष का होता है, ये मेल और ये फीमेल। यदि इस तरीके से ये विवाह करते हैं तो इसमें जो इनसे प्राप्त संतान होगी वो कैसी होगी? X C X, X C X और एक्स वाई, यानी कि यहाँ पर जो फीमेल होंगी, जो डॉटर होंगी, वो दोनों क्या होंगी? कैरियर होंगी, वाहक होंगी। इस बीमारी को वाहक का कार्य करेंगी। और जो बॉय होगा, पुत्र होगा, वो सामान्य होगा, उसके अंदर वर्णांधता का गुण नहीं पाया जाएगा। इस तरीके से हम इसकी पूरी की पूरी आनुवांशिकता को समझा सकते हैं कि वर्णांधता का किस तरीके से क्या आनुवांशिकता में किस तरीके से ट्रांसफ़र होता है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, हंसियाकार कोशिकाओं की वंशागति पर टिप्पणी लिखिए। हंसियाकार ये क्या होता है? एक बीमारी होती है जो कि हीमोग्लोबिन के अंदर, आरबीसी के अंदर पाई जाती है। सामान्यतः आरबीसी की शेप सभी बच्चे जानते हैं, जो हमारे रुधिर के अंदर, ब्लड के अंदर आरबीसी रेड ब्लड कॉर्पसल्स होती हैं, लाल रक्त कणिकाएं होती हैं, वो गोलीय आकार की होती हैं, इस तरीके से गोलीय आकार की होती हैं। और इनके अंदर हीमोग्लोबिन नाम का प्रोटीन पाया जाता है, जो कि हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ जुड़ के ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है और ये ऑक्सी हीमोग्लोबिन रक्त के अंदर शरीर की सभी कोशिकाओं के अंदर पहुंच जाता है और जहां पर आवश्यकता होती है शरीर की कोशिकाओं या ऊतकों को ऑक्सीजन प्रदान करता है। लेकिन बच्चों क्या होता है, ये एक आनुवांशिक बीमारी होती है। अगर आरबीसी का आकार हंसियाकार बीमारी के अंदर, जिसको हम सिकल सेल एनीमिया भी कहते हैं, सिकल सेल एनीमिया, इस एनीमिया के अंदर आरबीसी का आकार जो होता है इस तरीके से आरबीसी पिचक जाती हैं। यहाँ पर ये आरबीसी पिचक जाती हैं, यानी कि गोलियां आकार की न रह के हंसिया के आकार की हो जाती हैं, सिकल के आकार की हो जाती हैं। तो इस बीमारी को हम सिकल सेल एनीमिया कहते हैं। ये बहुत ही खतरनाक बीमारी होती है और इसकी हम थोड़ी वंशागति के बारे में देखते हैं। इसके लिए H B A, H B A ये गोलीय आरबीसी होती है, सामान्य आरबीसी होती है, और यहाँ पर एच बी एस जो सिकल सेल होती है, एच बी एस ये सिकल सेल वाली जीन होता है जो कि हंसियाकार आरबीसी के लिए जिम्मेदार होता है। जब हम इन दोनों का क्रॉस कराते हैं तो यहाँ पर H B A H B S, H B A H B S, H B A H B S, H B A और एच बी एस, यानी कि इन दोनों ही केस के अंदर क्या होता है, दोनों केस के अंदर जो संतति होती है, जो जनरेशन होती है, वो सिर्फ वाहक होती है। वाहक होने का मतलब है कि यहाँ पर ये बीमारी जो होती है इस केस में मनुष्य थका हुआ जिंदा रह सकता है, यानी कि मनुष्य के मरने की संभावना कम होती है। हालांकि बीमारी वाहक होती है जो कि बीमारी बीमारी को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के अंदर ले जाने का कार्य करती है। लेकिन अगर दो sickle cell anaemia H B A H B S, H B A और एच बी एस, यानी कि एक सिकल सेल मनुष्य एक सिकल सेल स्त्री के साथ विवाह करता है, तो उस केस में जो उनकी संतान होगी वो क्या होगा, उसके अंदर H B A H B A H B S H B A H B S, H B A और एच बी एस और एच बी एस, यानी कि ये वाली जो संतान होगी इसके अंदर पूर्ण रूप से सिकल सेल एनीमिया होगा और इसका जिंदा रहना बड़ा मुश्किल है, इसकी मृत्यु हो जाएगी, क्योंकि इसमें आरबीसी जो है पूरी की पूरी हंसिया के आकार की हो जाती हैं, आरबीसी इसकी डैमेज हो जाएंगी। यहाँ पर ये संतान जो होगी ये सामान्य होगी, इसकी आरबीसी जो होगी एकदम स्वस्थ होगी, गोलियाकार की होगी। और इसके केस में क्या होगा, ये सिकल सेल एनीमिया का कैरियर, वाहक का काम करेगी। फिफ्टी परसेंट सामान्य होगी और फिफ्टी परसेंट इसकी जो आरबीसी होगी वो सिकल सेल होगी, हाँ हंसिया के आकार की होगी। तो ये भी ज़िंदा रह सकता है, ये भी ज़िंदा रह सकते हैं, लेकिन इसका ज़िंदा रहना नामुमकिन है। ये मर जाती है संतान, क्योंकि इसकी जो आरबीसी होती है वो पूर्ण रूप से हंसिया के आकार की हो जाती है और इसके अंदर ऑक्सीजन की कमी होने के कारण ये ज़्यादा दिन तक ज़िंदा नहीं रह पाती हैं। Thank you.